पश्चिम बंगाल के कोलकाता में rg कर मेडिकल कॉलेज में लेडी डॉक्टर के बलात्कार और हत्या के मामले को लेकर विपक्षी दल ममता सरकार पर निशाना साध रहे हैं। वहीं अब विपक्षी दलों ने सबूतों को नष्ट करने का आरोप लगाया। पीड़िता का शव मिलने के तुरंत बाद घटनास्थल पर कई लोगों की भीड़ का एक कथित वीडियो सामने आया। वीडियो में तत्कालीन आरजी कर के प्रिंसिपल डॉक्टर संदीप घोष, उनके वकील शांतनु डे, पुलिस और अस्पताल सुरक्षा कर्मचारी सेमिनार हॉल में दिखाई दे रहे हैं, जहां अपराध हुआ था। वीडियो में स्वास्थ्य भर्ती बोर्ड में तैनात फोरेंसिक मेडिसिन के एक प्रदर्शनकारी Debashish Som, national medical college और अस्पताल में डेटा एंट्री अधिकारी प्रसन्न चट्टोपाध्याय भी दिखाई दे रहे हैं। भाजपा के राज्य महासचिव जगन्नाथ चट्टोपाध्याय ने वीडियो को लेकर कहा, वीडियो में स्पष्ट रूप से अपराध स्थल पर इतने सारे लोग घूमते हुए दिखाई दे रहे हैं। पुलिस ने उन्हें सेमिनार हॉल के अंदर क्यों जाने दिया, जहां बलात्कार और हत्या हुई थी? ये स्पष्ट है कि सबूत नष्ट कर दिए गए। वहीं इन दावों को खारिज करते हुए Kolkata police commissioner central Indira Mukherjee ने कहा, लोग सोशल मीडिया पर एक वीडियो शेयर कर रहे हैं जिसमें सबूतों से छेड़छाड़ का आरोप लगाया गया है, क्योंकि कुछ लोग सेमिनार हॉल के अंदर खड़े हैं। वे दावा कर रहे हैं कि घटनास्थल की घेराबंदी नहीं की गई थी। सेमिनार हॉल के जिस हिस्से में शव मिला उससे तुरंत पर्दों से सील कर दिया गया। पीड़ित परिवार के अलावा किसी को भी उस स्थान से 40 फीट दूर जाने की अनुमति नहीं थी जहां शव मिला था। संदीप घोष के वकील शांतनु डे ने पूरे मामले पर मीडिया कर्मियों को बताया, वीडियो उस क्षेत्र के बाहर के हिस्से का है जिसे सील कर दिया गया। इसकी लंबाई चौड़ाई करीब 10 फीट है। वहां आरजी कर के डॉक्टर समेत कुछ लोग भी मौजूद थे, लेकिन किसी को भी सील किए गए क्षेत्र के अंदर जाने की अनुमति नहीं थी। मैं उस दिन ऑर्थोपेडिक के ओपीडी का दौरा करने के लिए आरजी कर में गया था। मैं सेमिनार हॉल के बाहर खड़ा था। मैं संस्थान की शिकायत समिति का भी सदस्य हूँ। अब दूसरी खबर पे आते हैं। इसी कड़ी में दूसरी खबर है कि तृणमूल नेता अभिषेक बनर्जी की बेटी को रेप थ्रेट्स भी मिल रहे हैं। सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल होने के बाद इसमें एक आदमी तृणमूल कांग्रेस के सांसद और राष्ट्रीय महासचिव अभिषेक बनर्जी की 11 साल की बेटी की बलात्कार की मांग कर रहा है। पश्चिम बंगाल बाल अधिकार संरक्षण आयोग ने स्वतः संज्ञान लेते हुए मामला तो दर्ज कर लिया है। आयोग ने कहा कि टिप्पणी POCSO act, JJ act, UNCRC के तहत अपराध की श्रेणी में आता है। पूरा राज्य आरजी कर अस्पताल की डॉक्टर की मौत का शोक मना रहा है। ऐसे में ये रेप थ्रेट्स कानून का उल्लंघन है और अगर इस पर सख्त कार्रवाई नहीं की गई तो ये समाज के लिए खतरनाक संदेश भी भेजेगा, ऐसा पैनल ने कहा।
आयोग की अध्यक्ष तुलिका दास ने कहा कि वीडियो में दिखाए गए अपराधी की पहचान मीना खान सीडी ब्लॉक के मंगचला गांव के निवासी के रूप में की गई है। उन्होंने इसे एक नाबालिग लड़की की सुरक्षा और सुरक्षा को खतरे में डालने वाली अश्लील टिप्पणी करार दे दिया है। लेकिन अगर हम बात करें कोलकाता आरजी कर मेडिकल कॉलेज की, तो मामला कुछ उलट ही नजर आ रहा है, जहां पर ना सरकार पर सवाल उठ रहे हैं बल्कि महिला सुरक्षा आयोग पर भी सवाल उठते हैं।